Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood and आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं NTA UGC NET paper one के most important and most expected current affairs के एमसीक्यूज। आज के इस वीडियो लेक्चर में जितने भी एमसीक्यूज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, ये current affairs as it is exam में पूछे जा सकते हैं क्योंकि ये मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं। इस लेक्चर की सबसे अच्छी बात यह है कि आप चाहे इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट हो या फिर हिंदी मीडियम स्टूडेंट हो, आपको दोनों ही लैंग्वेजेस में यहाँ पे क्वेश्चंस मैं प्रोवाइड कराती हूँ। साथ ही उस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड डिटेल एक्सप्लेनेशन भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, सो that उसी क्वेश्चन को किसी दूसरे वे में अगर पूछा जाए तो आप इजीली क्वेश्चन को सॉल्व कर सको। सो ये करंट अफेयर की लेक्चर सीरीज में हमारा लेक्चर नंबर 39 है। अगर आप लोगों ने अभी तक प्रीवियस 38 लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, वहां पे आपको एक प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा जहां पे सारे लेक्चर्स अवेलेबल हैं। सो डेली हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर करंट अफेयर्स की शाम को 6 बजे फ्री क्लासेस होती हैं, सो जरूर आप इन वीडियो लेक्चर्स को देख लीजिएगा। इसके साथ ही आप सभी को ये भी पता होना चाहिए कि UGC NET exam में करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस एग्जैक्टली कहाँ से पूछे जाते हैं। बहुत से स्टूडेंट्स को ये चीज नहीं पता होती, तो मैं आपको बता दूं कि UGC NET exam में जो हमारा पेपर 1 होता है, आपको पता होगा कि पेपर पैटर्न में दो सेक्शन में डिवाइड किया जाता है। सो पेपर 1 जो होता है ये सब स्टूडेंट्स के लिए कॉमन पेपर होता है एंड इसमें टोटल 10 यूनिट्स होती हैं। सो इन 10 यूनिट्स में से लास्ट की ये 3 ऐसी यूनिट्स हैं जहां से करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस हर साल पूछे जाते हैं। सो हमारे इन वीडियो लेक्चर्स के थ्रू ये तीनों यूनिट्स हम आपको कवर कराएंगे। गारंटेड क्वेश्चंस हैं, एग्जाम में एज it is पूछे जा सकते हैं। तो इसके साथ ही एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको ये देना चाहती हूँ कि जैसे मैंने आपको बताया UGC NET exam में हमारा पेपर 1 जो है ये कॉमन पेपर होता है। इस पेपर में टोटल 50 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एंड आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये पेपर की हेल्प से आप जेआरएफ इजीली क्वालिफाई कर सकते हो क्योंकि ये पेपर बहुत ही ज्यादा स्कोरिंग होता है। सो, अब UGC NET exam हमारा 20 से 30 सितंबर के बीच में होने वाला है, बहुत कम समय बाकी है। सो, ये समय पे हमें स्मार्ट वर्क करना है, ना कि हार्ड वर्क करना है। तो आप लोगों की स्मार्ट वर्क के लिए ग्लोबल ऑनलाइन की टीम आपके लिए पेपर 1 की क्विक रिवीजन पीडीएफ लेकर आई है। इस पीडीएफ में हम आपको देते हैं 2000 प्लस एमसीक्यूज। ये सारे क्वेश्चंस 100% गारंटीड है। 100% गारंटीड का हमारा मतलब ये है कि ये क्वेश्चंस एग्जाम में एज it is पूछे जाते हैं। सो, अगर आप लोगों की अभी तक पेपर 1 की प्रिपरेशन पूरी तरह नहीं हुई है, कुछ यूनिट्स मिस हो चुकी हैं, तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ ये 2000 क्वेश्चंस को एग्जाम से पहले एक से दो बार इसका ओवरव्यू ले लेना है। As it is questions exam में पूछे जाएंगे एंड जिससे आपकी प्रिपरेशन में और भी ज्यादा हेल्प हो जाएगी। ये सारे क्वेश्चंस बिल्कुल अपडेटेड हैं।
आप चाहे इंग्लिश मीडियम में पेपर वन देने वाले हो या फिर हिंदी में देने वाले हो, आपको दोनों ही लैंग्वेजेस में इस पीडीएफ में क्वेश्चंस मिलेंगे। इसमें मोस्ट एक्सपेक्टेड करंट अफेयर्स भी इंक्लूडेड है एंड हमारे प्रीवियस बैच के सभी स्टूडेंट्स का ये कहना था कि लगभग हर एक शिफ्ट में हमारे इसी कंटेंट से करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस एग्जाम में एज इट इज पूछे गए थे एंड उन्होंने इसी के बेसिस पे अपना जेआरएफ क्वालिफाई किया। साथ ही आपको इस 2000 क्वेश्चंस की सीरीज में मिलते हैं previous year questions and most repeated और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, जिससे कि आपको एक आइडिया भी हो जाता है कि किस तरह के एंड किस लेवल के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो, जल्दी से आप लोग इस पीडीएफ को ज्वाइन कर लीजिए। इसके लिए आपको स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप की हेल्प से कांटेक्ट करना होगा एंड इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ फाइव डबल नाइन। तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, Which of the following agencies was constitutionally assigned by uh, assigned the task of coordination and determination of standards of institutions of higher education? तो यहाँ पे पूछा गया है, चार एजेंसीज के नाम ऑप्शंस में गिवन है। इधर पूछा गया है कि इनमें से कौन सी एजेंसी है जो कि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में उनके स्टैंडर्ड्स को कोऑर्डिनेट और डिटरमाइन करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशनली असाइन की गई है। ठीक है, यानी कि मानकों के थ्रू वो असाइन यहाँ पे की गई है। Options are union government, concerned state government, GST या फिर यूजीसी। तो आप लोगों को सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि जब भी इस चीज को आप लोग याद कर लीजिए, ये हायर एजुकेशन यूनिट में भी आपको हेल्प करेगा। जब भी हम लोग हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की बात करते हैं तो इसका जो भी सिलेबस है, जो भी इनकी मार्किंग है, जो भी इससे रिलेटेड रूल्स होते हैं, ये हमेशा यूजीसी ही डिफाइन करता है। सो इस अकॉर्डिंग यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। अब यहाँ पे एक्सपेक्टेड ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि यूजीसी की जो है रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है। So UGC is responsible for coordination, determination and maintaining standards of higher education and University Grant Commission यानी कि UGC provides recognition to universities in India and disburses fund to such universities and colleges. So ये जो है क्रेडिट प्रोवाइड करवाती है यूनिवर्सिटीज को, रिकॉग्निशन प्रोवाइड कराती है यूनिवर्सिटीज को, साथ ही कॉलेज हो, हायर एजुकेशन या इंस्टीट्यूशन हो, उनको फंड्स देने की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की ही होती है। अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यानी कि यूजीसी का हेड ऑफिस कहाँ है, तो इनका हेड ऑफिस है न्यू दिल्ली में, ठीक है, एंड सिक्स रीजनल ऑफिसेस हैं बेंगलुरु में, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं।
The idea of four pillars of education was suggested by. ये जो फर्स्ट क्वेश्चन था ये भी हायर एजुकेशन का करंट अफेयर है, ये वाला क्वेश्चन सेकंड है, ये भी इसी से आता है। The idea of four pillars of education was suggested by. So education के फोर पिलर्स होते हैं, ये तो आपको पता ही होगा। ये आइडिया किसने सजेस्ट किया था? यूजीसी, एनसीटीई, यूएनआईसीईएफ या फिर यूनेस्को। सो राइट आंसर है यहाँ पे option number 4, that is UNESCO. अब यूनेस्को की फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए, वो है United Nations Educational, Educational Scientific and Cultural Organisation. Cultural Organisation, इसको नोट कर लीजिए। सो ये एग्जैक्टली है क्या? So it is a specialised agency of United Nations that is aimed at promoting world peace and security through international cooperation in education, arts, science and culture. इनका हेडक्वार्टर जो है वो पेरिस यानी कि फ्रांस में है एंड फाउंडर्स में बहुत सारी बड़ी-बड़ी कंट्रीज हैं जिसमें से कि इंडिया भी एक है। ओके, सो अब यहाँ पे फोर पिलर्स तो हमने बता दिया कि यूनेस्को ने प्रोवाइड करवाए थे। अब बात आती है कि यूनेस्को का मेन पर्पस क्या है। सो, इसका मेन ऑब्जेक्टिव है to contribute to peace and security in the world by promoting collaboration among nations through education, science, culture and communication. यानी कि डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में एजुकेशन, साइंस, कल्चर के थ्रू जो है कोलैबोरेशन को प्रमोट करना, ये इनका मेजर ऑब्जेक्टिव है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले स्टूडेंट्स आप लोगों को ये भी पता होना चाहिए कि UGC NET exam में जैसे मैंने आपको बताया पेपर 1 एंड पेपर 2 होते हैं। पेपर 2 जो है ये होता है हमारा कॉमन पेपर, जो कि हमने ऑलरेडी पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ा होता है। सॉरी, कॉमन पेपर नहीं होता, ये सब्जेक्ट रिलेटेड पेपर होता है जो कि हमने पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ा होता है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे ये मिस्टेक कर देते हैं कि वो बोलते हैं हमने पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ा है तो हम इजीली स्कोर कर सकते हैं एंड वो इस पेपर को इग्नोर करने लग जाते हैं। बट आपको ऐसा नहीं करना है, सबसे बड़ी गलती आप यहीं पे कर देते हो। एक्चुअल में ये होता है कि आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन का level and UGC NET exam में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसके लेवल में बहुत ज्यादा डिफरेंस होता है। सो, आप लोगों को पेपर 2 का complete study material Global Online की टीम देती है, वो भी बिल्कुल UGC NET के लेवल के अकॉर्डिंग एंड 100% गारंटी के साथ। तो स्टडी मटेरियल में आपको मिलते हैं full syllabus notes and most expected MCQs. So अभी एग्जाम में सिर्फ 8 से 10 दिन बाकी हैं। सो अगर पेपर 2 की कोई भी यूनिट आपकी मिस हो चुकी है तो आपको क्या करना है, उसके सिर्फ मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज कवर कर लो, एज इट इज एग्जाम में पूछे जाएंगे एंड आपको बहुत हेल्प हो जाएगी। सो, इस स्टडी मटेरियल की एक अच्छी बात यह भी है कि आप इसको लाइफ टाइम के लिए यूज कर सकते हो, सिर्फ एक ही बार फीस दे करके। एंड इसके अलावा UGC NET के अलावा कोई भी टीचिंग रिलेटेड कॉम्पिटिटिव एग्जाम अगर आप दे रहे हो तो वहां पे भी ये स्टडी मटेरियल आपकी बहुत हेल्प करता है।
सो, इसके लिए जनरली फी है सेवनटीन हंड्रेड रुपीज, लेकिन क्योंकि एग्जाम में कम समय बाकी है एंड हम चाहते हैं कि हर एक स्टूडेंट इस स्टडी मटेरियल का बेनिफिट उठाए एंड अपना एग्जाम क्वालिफाई कर सके, सो, इसके लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं ट्वेंटी परसेंट ऑफ। सो ये complete study material life time आप यूज कर सकते हो एट जस्ट रुपीज ट्वेल्व हंड्रेड सेवेंटी फाइव। तो जल्दी से इसको ज्वाइन कर लीजिए। आपके सामने टोटल ट्वेंटी सब्जेक्ट्स की लिस्ट है, इसमें से चेक कीजिए जो भी आपका पेपर टू का सब्जेक्ट है उसको सेलेक्ट कीजिए एंड स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप के हेल्प से आपको कांटेक्ट करना होगा। सो जल्दी से इसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, which public sector undertaking of India part, partnered with the All India Institute of Medical Sciences Rishikesh यानी कि AIIMS Rishikesh and developed a remote monitoring system for COVID nineteen. So यहाँ पे ऑप्शंस में four public sector undertaking of university, मतलब आप ये याद रखिए कि पब्लिक सेक्टर कंपनीज जो होती हैं उनका नाम लिखा हुआ है, ठीक है, फोर ऑप्शंस में। अब इसमें आपको बताना है कि इनमें से कौन सी कंपनी ने एम्स के साथ, एम्स ऋषिकेश के साथ मिलकर कोविड नाइनटीन के लिए एक रिमोट मॉनिटरिंग सिस्टम डेवलप किया है। सो, यहाँ पे डायरेक्ट आंसर है हमारा option number A, that is Bharat Electronics Limited. So Bharat Electronics Limited क्या है? ये एक Indian government owned aerospace and defence electronic company है एंड ये प्राइमरली मैन्युफैक्चर करती है advance electronic products for ground and aerospace applications, ठीक है। सो अब यहाँ पे देखो भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड, जिसको कि बीईएल के नाम से जनरली जाना जाता है। सो बीईएल ने एम्स ऋषिकेश के साथ मिलकर कोविड नाइनटीन, कोविड नाइनटीन के लिए रिमोट मॉनिटरिंग सिस्टम डिजाइन किया था। अब इसका यूज क्या था ये भी आपको पता होना चाहिए, the remote patient health monitoring system, ठीक है। ये क्या है? Remote patient health monitoring system. अगर कोई दूर पेशेंट बैठे हैं उनकी हेल्थ को मॉनिटर करना है and it can be installed at homes और hospital premises to reduce the risk of exposure to healthcare workers to COVID-19 while attending to persons undergoing isolation. तो जो भी पर्सन आइसोलेशन में जाते हैं, अगर डॉक्टर्स उनको चेकअप के लिए जा रहे हैं तो उन डॉक्टर्स की या फिर उन हॉस्पिटल स्टाफ मेंबर्स की कैसे केयर की जाए, एक तो इसमें ये चीज भी है। एंड ये रिमोट पेशेंट्स को भी हेल्प करता है कोविड से निकलने में। उनका एक वो लेवल, उनका एक वो स्टेटस बताता रहता था, पूरा मॉनिटर करता था उनकी हेल्थ को। इसके फीचर्स क्या है ये भी पता होना चाहिए। It shows the severity of the patient's condition in different colour codes. So colour codes होते हैं, जैसे कि अगर रेड कलर आ गया मतलब पेशेंट हाई रिस्क में है, ग्रीन कलर आ गया तो बिल्कुल सेफ है। इस तरह से कलर कोड्स यहाँ पे होते हैं जिसपे ये मशीन काम करती है।
Next question is, which of the following published a report titled Biodiversity by 2030, Transforming Cities' Relationship with Nature, developed as an output of Biodiversities by 2030 initiative? So direct question है यहाँ पे, राइट आंसर है option number 3, that is World Economic Forum. So ये क्या होता है? ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है for public and private cooperation, and the forum engages the foremost political, business, cultural and other leaders of society to shape global, regional and industries agendas. ठीक है, अब इसकी बात बायोडाइवर्सिटी 2030 से कैसे की जाएगी? सो बायोडाइवर्सिटी बाय 2030 है क्या? ये एक जॉइंट इनिशिएटिव है for World Economic Forum and Alexander von Humboldt Institute, ठीक है, जो कि कोलंबिया, गवर्नमेंट ऑफ कोलंबिया के अंदर आता है। This initiative aims to support city government, business and citizens to enable cities to live in harmony with nature by 2030. ठीक है, सो यहाँ पे सिटीजन्स और सिटी को किस तरह से हार्मनी में लिव करना सिखाया जाएगा, नेचर को किस तरह से सेव किया जाएगा 2030 तक, ये सब चीजें यहाँ पे इनको बताई जाएंगी। तो हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, National Immunization Day is celebrated every year on 16th March. What is the theme of 2022 this time? तो यहाँ पे देखो जो नेचर से रिलेटेड, एनवायरनमेंट से रिलेटेड डेज होते हैं वो आपको पता होनी चाहिए, एंड इस साल की उनकी थीम क्या थी वो भी आपको पता होनी चाहिए। सो, इसमें क्वेश्चन में ही बता दिया है नेशनल इम्यूनाइजेशन डे 16 मार्च को मनाया जाता है, आपसे पूछी गई है थीम। तो इस साल की उनकी थीम थी वैक्सीन वर्क फॉर ऑल, क्योंकि कोविड का समय है, वैक्सीन लग रही हैं 2022 में, तो इसीलिए इस चीज से रख सकते हैं। ठीक है, सो यहाँ पे इस चीज को आपको याद रखना है कि नेशनल वैक्सीनेशन डे भी इसको बोला जा सकता है। Okay, day to acknowledge the acknowledge and appreciate the hard work of frontline healthcare workers to ensure the vaccination of every child. ठीक है, सो उन सभी को यहाँ पे सम्मानित करने के लिए ये दिन मनाया जाता है, ताकि जितने भी फ्रंटलाइन, अ, वर्कर्स थे, ठीक है, मेडिकल साइंस में जितने भी वर्कर्स थे जिन्होंने कोविड नाइनटीन के दौरान अपनी, अ, ड्यूटीज दी हैं, तो उन लोगों को यहाँ पे सम्मानित करने के लिए ये दिन मनाया जाता है। तो I hope every question is clear for you. अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है इन क्वेश्चन से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बता सकते हो। So thank you so much for watching this video and I wish you all the.